हेलो स्टूडेंट, आप लोगों का हमारे channel DS Edu Circle academy में स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। कार्यालय आयुक्त आदिम जाति तथा अनुसूचित जाति विकास विभाग द्वारा jawahar utkarsh yojana के लिए दिशा निर्देश आ चुका है। तो दिशा निर्देश आ चुका है। पंडित जवाहरलाल नेहरू उत्कर्ष योजना यथा संशोधित 2021 अंतर्गत वर्ष 2022-23 में कक्षा छठवीं में प्रवेश हेतु परीक्षा का आयोजन संबंधी दिशा निर्देश आ चुका है, ठीक है। तो हम देखते हैं इससे मुख्य मुख्य पॉइंट को। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू उत्कर्ष योजना यथा संशोधित 2021 की कंडिका 11 अनुसार कक्षा छठवीं में प्रवेश हेतु दिनांक 12 मार्च 2023 दिन रविवार को समय दोपहर 12 बजे से 2 बजे तक लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाए, ठीक है। तो लिखित परीक्षा का आयोजन करने का आपका दिशा निर्देश आ चुका है, ठीक है। कब? बारह तीन दो हज़ार तेईस, मतलब बारह मार्च दो हज़ार तेईस को परीक्षा का आयोजन होना है। तो ध्यान में रखिएगा, डेट आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो इसमें मेन मेन चीज़ों को हम देखते हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू उत्कर्ष योजना यथा संशोधित 2021 कक्षा छठवीं प्रवेश परीक्षा संबंधी नियम निर्देश शिक्षण सत्र 2023-24 के लिए, ठीक है। हम बात करें jawahar utkarsh yojana के उद्देश्य की, ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू उत्कर्ष योजना के उद्देश्य की। तो योजना का उद्देश्य जो है अनुसूचित जनजाति तथा अनुसूचित जाति वर्ग के ग्रामीण प्रतिभावान छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराना, नई सोच के साथ बेहतर करियर चयन का अवसर प्रदान करते हुए प्रतिस्पर्धी बनाना तथा बहुमुखी व्यक्तित्व विकास के लिए अवसर प्रदान करना है, ठीक है। इसके अंतर्गत छत्तीसगढ़ राज्य के अंतर्गत चयनित उत्कृष्ट निजी आवासीय विद्यालयों के कक्षा छठवीं में छठवीं में प्रवेश कराया जाता है, ठीक है। योजना अंतर्गत शाला का संपूर्ण शुल्क विभाग द्वारा वहन किया जाता है एवं कक्षा बारहवीं तक अध्ययन की सुविधा होती है, ठीक है। तो आप इसमें इस योजना के अंतर्गत कक्षा बारहवीं तक क्या कर सकते हैं, अध्ययन कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। कक्षा छठवीं में आपका प्रवेश कराया जाएगा, ठीक है, इस योजना के अंतर्गत। तो देखते हैं छात्रों के चयन का मापदंड और पात्रता शर्तें क्या हैं। तो सबसे पहली बात तो विद्यार्थी छत्तीसगढ़ राज्य का मूल निवासी हो, ठीक है। और उसके बाद अगर हम अगली बात सेकंड पॉइंट की बात करें तो विद्यार्थी छत्तीसगढ़ राज्य में मान्य अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति वर्ग का हो, ठीक है। तो विद्यार्थी को एस सी एस टी वर्ग से होना चाहिए। इस हेतु सक्षम प्राधिकारी द्वारा जारी स्थायी जाति प्रमाण पत्र धारक हो, ठीक है। तो आपको इस योजना का लाभ लेने के लिए आपके पास स्थायी जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए आपके पास, ठीक है। थर्ड पॉइंट है, विद्यार्थी छत्तीसगढ़ में संचालित किसी मान्यता प्राप्त संस्था में कक्षा पाँचवीं में नियमित रूप से अध्ययनरत हो, ठीक है। तो आपको नियमित रूप से कक्षा पाँचवीं में अध्ययनरत होना चाहिए, होना, होने वाले बच्चों के लिए है ये, ठीक है।
मान्यता प्राप्त संस्था से, ठीक है, छत्तीसगढ़ में संचालित किसी मान्यता प्राप्त संस्था से। कक्षा चौथी की परीक्षा में 80 प्रतिशत से अधिक अंक या समकक्ष ग्रेड प्राप्त करने वाले विद्यार्थी चयन परीक्षा में शामिल होने के पात्र होंगे, ठीक है। तो एक और शर्त है, कक्षा चौथी में, चौथी की परीक्षा में विद्यार्थी को 80 प्रतिशत से अधिक अंक, ठीक है, या समकक्ष ग्रेड प्राप्त करने वाले विद्यार्थी ही उस एग्जाम को देने के लिए पात्र होंगे, ठीक है। और अगला पॉइंट की अगर बात करें तो पिता पालक की समस्त स्रोतों से वार्षिक आय ढाई लाख से अधिक न हो, ठीक है, आय जो है ढाई लाख से अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है, इस बात का भी ध्यान रखा जाए। अ, अगला पॉइंट की बात करें तो योजना अंतर्गत विद्यार्थियों का चयन पूर्णतः ग्रामीण क्षेत्र में स्थित विद्यालयों में अध्ययनरत विद्यार्थियों से किया जाएगा, अर्थात ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत तथा नगर पंचायत क्षेत्र के विद्यालयों से कक्षा चौथी उत्तीर्ण करने वाले छात्र ही योजना का लाभ लेने हेतु पात्र होंगे। नगर पालिका तथा नगर निगम क्षेत्र में स्थित विद्यालय में अध्ययनरत विद्यार्थी योजना का लाभ लाभ लेने हेतु पात्र नहीं होंगे, ठीक है। तो ध्यान में रखिएगा इस पॉइंट को, नगर पालिका तथा नगर नगर निगम क्षेत्र में स्थित विद्यालयों में अध्ययनरत विद्यार्थी योजना का लाभ लेने हेतु पात्र नहीं होंगे, ठीक है। तो ढाई लाख से अधिक आपका आय नहीं होना चाहिए, ध्यान में रखिएगा। आय प्रमाण पत्र एवं निर्धारित प्रपत्र में पालक का स्व घोषणा पत्र होना चाहिए, ठीक है। तो आपको आय प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना पड़ेगा और पालक का स्व घोषणा पत्र भी आपको निर्धारित रूप में हाँ, संलग्न करना पड़ेगा, ठीक है, इस योजना में लाभ लेने के लिए। तो चलिए आगे हम बात करते हैं योजना अंतर्गत सीट का निर्धारण। तो योजना अंतर्गत सीट कितने सीट हैं इसके बारे में हम कुछ थोड़ा सा जानकारी ले लेते हैं मोटे मोटे। कक्षा छठवीं में प्रवेश हेतु जिलावार सीट निर्धारित है, ठीक है। छठवीं में प्रवेश के लिए जिलावार सीट का निर्धारण निर्धारित है, ठीक है, इसकी संलग्न सूची संलग्न है, ठीक है। तो उपयुक्त सीट संख्या का आशय यहाँ नहीं है कि सभी को प्रवेश दिया जाएगा, ठीक है। वहाँ पर जितना भी सीट दिखाया गया है सूची में, ठीक है, जो पहले से निर्धारित कर चुके हैं, तो इसका आशय ये नहीं है कि मतलब सभी सीटों में प्रवेश लिया जाएगा। ये जो डिपेंड करेगा आपका निर्धारण, ठीक है, प्रवेश का निर्धारण बजट सीमा में उपलब्ध राशि अंतर्गत किया जाएगा, ठीक है। तो प्रवेश के लिए जो बजट निर्धारण होगा उसमें कितने राशि उपलब्ध हैं, ठीक है, इस पर डिपेंड करेगा, ठीक है, कि मतलब कितने सीट में एडमिशन लिया जाएगा। तो राज्य अंतर्गत छात्र छात्रा जिस जिले का मूल निवासी हो, ठीक है, सक्षम प्राधिकारी के हस्ताक्षर से जारी निवास प्रमाण पत्र के आधार पर उसी जिले में आवेदन करने की पात्रता होगी, ठीक है। तो राज्य के, छत्तीसगढ़ राज्य के जिस भी ज़िले के आप मूल निवासी हैं तो आपको उस ज़िले के सक्षम प्राधिकारी के हस्ताक्षर से जारी, ठीक है, जारी निवास प्रमाण पत्र आपको संलग्न करना पड़ेगा। और उस आधार पे आपको उसी ज़िले में, आप जिस ज़िले के निवासी हैं, ठीक है, उसी ज़िले में आप आवेदन करने के लिए पात्र होंगे, दूसरे ज़िले में आप आवेदन नहीं कर सकते हैं, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। मूल निवास ज़िले से भिन्न ज़िले में किए गए आवेदन स्वीकार्य योग्य नहीं होगा बोल रहे हैं, ठीक है। यदि आप दूसरे ज़िले में, आप अपने मूल निवास ज़िले के अलावा आप दूसरे ज़िले में आवेदन करते हैं तो वो आपके आवेदन रिजेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। प्रवेश परीक्षा के पैटर्न की अगर बात करें तो देखिए आपकी परीक्षा में क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, कौन-कौन से सब्जेक्ट क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो कक्षा छठवीं में प्रवेश के लिए जो jawahar utkarsh yojana के अंतर्गत जो एग्जाम होना है उसमें कक्षा पाँचवीं के स्तर का विज्ञान पूछा जाएगा, गणित पूछा जाएगा और अंग्रेजी पूछा जाएगा और हिंदी और पर्यावरण पर आधारित 100 आब्जेक्टिव टाइप प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। प्रत्येक खंड में 20-20 अंक के प्रश्न रहेंगे, ठीक है। इस हेतु 120 मिनट का समय आपको दिया जाएगा और प्रश्न पत्र एवं उत्तर पुस्तिका एक है, ठीक है। प्रश्न पत्र और उत्तर पुस्तिका एक होगा। अतः छात्र उत्तर पुस्तिका में उत्तर भरकर अंकित कर उत्तर पुस्तिका परीक्षक को वापस करेंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आवेदन कैसे भरना है तो इसके बारे में आपको बता देता हूँ। तो निर्धारित आवेदन पत्र में विद्यार्थी आवेदन कर सकेंगे, ठीक है। तो मैं आप लोगों को जो निर्धारित आवेदन पत्र है उसका भी वीडियो बना के आपको लोगों को दे दूंगा, या इसी वीडियो में मैं एड करके आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो आवेदन पत्र का अग्रेषण शाला प्रमुख द्वारा किया जाएगा। शाला प्रमुख द्वारा आवेदन के अग्रेषण के पूर्व यह सुनिश्चित किया जाएगा कि विद्यार्थी समस्त योग्यता तथा यथा शैक्षणिक योग्यता, स्थायी जाति हो गया, निवास एवं आय संबंधित शर्तें पूर्ण करता है। अधूरे आवेदन स्वीकार्य योग्य नहीं होगा, ठीक है। तो आप पूरी जो शैक्षणिक योग्यता है, स्थायी जाति प्रमाण पत्र हो गया, निवास प्रमाण पत्र हो गया, आय संबंधी जो शर्तें हैं उसको पूर्ण करते होंगे तो आप आवेदन कर सकते हैं। अगर आप आधा अधूरे आवेदन करते हैं तो स्वीकार्य योग्य नहीं होगा, ठीक है, रिजेक्ट हो जाएगा आपका आवेदन फॉर्म। तो समस्त आवेदन पत्र विद्यार्थी द्वारा विद्यालय में दिनांक दस दो दो हज़ार बाईस दिन शुक्रवार को सांझ संध्या पाँच बजे तक आपको जमा कर देना है, ठीक है। दस फरवरी तक आपको, दस फरवरी दो हज़ार तेईस तक, ठीक है, यहाँ पे दो हज़ार बाईस गलती से लिख दिया गया होगा, ठीक है। तो आपको शाम संध्या पाँच बजे तक आपको जमा करना है, दस फरवरी तक, ध्यान में रखिएगा। अगर हम बात करें अगली पॉइंट की तो पालकों एवं विद्यार्थियों के आवेदन पत्र भरने में प्रधान पाठक शिक्षकगण संवेदन संवेदनशीलता से सहयोग करें, ठीक है। प्रतिभावान विद्यार्थियों को परीक्षा में बैठने तो प्रोत्साहित करेंगे। तो आप जितने भी बच्चे प्रतिभावान हैं तो आप लोग निश्चित रूप से इस एग्जाम में बैठिए, ठीक है।
आ, आ, इस परीक्षा से तैयारी के संबंधित जो भी मतलब दिशा निर्देश हो सकते हैं, हम हमारे वीडियो के माध्यम से आप लोगों को उपलब्ध कराने की कोशिश करेंगे। आप लोग कमेंट करिएगा, आप लोगों को मतलब हम हमारी तरफ से क्या-क्या गाइडेंस की ज़रूरत है, तो हम उस पर आपको लोगों के लिए वीडियो ज़रूर बनाएंगे, ठीक है। परीक्षा केंद्र पर विद्यार्थी लिखने हेतु पैड साथ में अवश्य लावे। प्रवेश प्रवेश संबंधी चेकलिस्ट का विवरण निम्न अनुसार है। प्रवेश परीक्षा संबंधी चेकलिस्ट देख लेते हैं। कार्यक्रम का विवरण है, तिथि है, ठीक है। तो विद्यार्थी द्वारा आवेदन पत्र शाला में जमा करने की तिथि है, ये आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप लोगों को 10 फरवरी 2023, ठीक है, दिन शुक्रवार तक के आपको आवेदन फॉर्म जमा करना है, ठीक है। वहाँ पे आपको प्रिंटिंग प्रिंटिंग मिस्टेक था, 2022 लिख दिया था, तो 10 फरवरी 2023, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। आपको इस दिन तक आपको अपने स्कूल में आवेदन फॉर्म जमा कर देना है शाला में, ठीक है, अपने अपने शाला में। तो शाला प्रमुख द्वारा विद्यार्थी के आवेदन का परीक्षण एवं विकासखंड शिक्षा अधिकारी कार्यालय को भेजना है, आपको अग्रसर करना है। ये कब तक करना है, ठीक है, तेरह दो दो हज़ार तेईस दिन सोमवार, ठीक है। आप लोगों के लिए देखो, स्टूडेंट लोगों के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट डेट है 10 फरवरी 2023 तक आप लोगों को फॉर्म भर के जमा कर देना है, ठीक है। सारे फॉर्मेलिटीज़ के साथ आय जाति निवास जो भी है लगता है उसके साथ, ठीक है। बाकी डेट आप लोगों के लिए ज़्यादा मोस्ट इम्पोर्टेंट डेट है एग्ज़ाम डेट, ठीक है, जो होना है आपका, कब होना है एग्ज़ाम डेट कब का है, बारह तीन दो हज़ार तेईस, ठीक है। परीक्षा का आयोजन होना है बारह तीन दो हज़ार तेईस दिन रविवार दोपहर बारह बजे से दो बजे तक होना है, ठीक है। तो आप लोग इस डेट को एग्ज़ाम देना है, आप लोगों को ध्यान में रखिएगा। तो आप लोग अपनी तैयारी को बहुत ही अच्छे तरीके से करना शुरू कर दीजिए। और जो भी तैयारी से संबंधित आप लोगों को कोई भी गाइडेंस चाहिए, कोई भी चीज़ें चाहिए, तो आप लोग हमारे इस वीडियो को में कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम लोग आप लोगों को उपलब्ध कराने की कोशिश करेंगे, अवेलेबल कर अवेलेबल कराएंगे, ठीक है। आप लोग अगर चाहते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि मैं मोटिवेट मुझे ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेशन मिले और आप लोगों के लिए मैं वीडियो उपलब्ध करा सकूं और आप लोगों की मैं वीडियो के माध्यम से हेल्प कर सकूं। तो वीडियो को अंत तक देखें और अपने दोस्तों तक भी शेयर करें, ठीक है। धन्यवाद।